अल्लाहुमस अल्हारसूलही करेवाउजब लाहिमिन शितारवजी बिस्म इल्लाहिर रह्मार रही तोड़े वी आर गूएंग टुदिसकेस देशी प्लाइट लाइक प्रोटिस्ट लजी जो हैं वह प्लाइट लाइक प्रोटिस्ट है क्योंकि इनके अदर बहुत सारी फूस अल्जी को प्लाइट लाइक प्रोटिस्ट कहा है यह कुछ अल्जी की जो है यह एक शकल है अब देख सकते हैं कि पानी के उपर अक्सर यह इस तरीके से अल्जी बन जाती है इसके बाद ल्जी की क्लासिफिकेशन अगर हम पहले देख लें तो यहां पर हमारे पास छे इसके फाइलम मौजूद है पहले फाइलम का जो नाम है वो यूगलीनोफाइटा है इसका कामन नेम यूगलीनॉइड्स है यह यूनी सेलूलर भी हो सकते हैं और इनके अदर लो यूगलीना है जिसको अभी हमने डिसकस करना है यह चार्ट जो है यह एमसीक्यूज के हवाले से बोर्ड एक्जाम में बहुत एहम है नीचे अगर आप देखें क्लोरोफाइटा जो यहां पर मौजूद है इसके अंदर से दो एमसीक्यूज पहले 2013-2012 के इमत्हार में आ च यह कुछ फॉर्म है एलजी की और इस तरीके से यह इनका स्ट्रक्चर होता है तो हम स्टार्ट करते हैं कहां से के फॉटो सेंथिस्स फॉटो संथैटिक है प्रोटिस्ट हैं दुनिया में 50 से 60 फीसद जो फॉटो सेंथिस्स हो रही है वो प्लांट लाइक प्रोटिस्ट य तो यह अन देने पोंट बनता है, जो हमारे पास Plants है, यह उनसे थोड़ा सा don sound यह क्योंके Plants के अंदर जो सख्स उर्गन होते है, वह Unicellular नहीं होते इनके जो sex organs भीıylaolly arr John pointed at Plants के अंदर Zou Go tu जो है वह protected होता बकाइदा embryo के अंदर जो के एक multicellular structure है यहां पर इनके जो zygote हैं वो protected नहीं होते तो यह कुछ differences हैं आया कि यह plants के साथ similarity रखते हैं लेकिन यह कुछ differences हैं कि यह plants से थोड़े से मुनफरद भी है बाड़ी फार्म के गरम बात करें तो LG जो है वो unicellular भी है और multicellular भी है unicellular और multicellular दोनों किसम के इनके अंदर structure से पाए जाते हैं और इनके अंदर multi nucleate structure that lag cross walls are called quinocytes तो यह filaments है और यह quinocytes है इन दोनों को अगरा हम इकठा देखने की कोशी करते हैं नेक्स हमारे पास एक डायग्राम मुझूद है यह यह filament structure कहलाता है इस तरीके के जो structure होता है यह filament structure होता है यह जो structure आप देख रहे हैं उपर लिखाव है distinct cells every cell have one nucleus निचे लिखाव है quinocytes multi-nucleated cell a cell that have many nucleus तो distinct cells का मतलब यह होगा कि बकाइदा तोर पर हर cell के अंदर एक nucleus मुझूद होता है धर्मयान में एक septum भी मुझूद है एक wal भी मुझूद है तो हर wal जो हर cell के अंदर एक nucleus मुझूद है तो यह distinct cells होंगे quinocytes की term है जातातर fungi में इस्तमाल हुआ करती है quinocytes जो है multi-nucleated cell है यह जो नीचे वाला structure आपको नजर आ रहा है यह एक पूरा cell है लेकिन इसके अंदर बहुत सारे nucleus मुझूद है a cell that have many nucleus तो यह पूरा structure जो है जो यह जो किनोसाइट लाइक भी होते हैं डाओ we have the definition of thelis thelis कहते हैं के a body cannot be differentiated into true roots and stems leaves and legs xylem and phloem is called thelis, more than the algae, algae, algae means no root root nor leaf and stem तो नहीं इनके अंदर भगादा जाइलमे कोई मोचोद होते है तो ऐसा स्ट्रक्चर इसको हम तैलस बोलते हैं ऐसा बोलते है जिसके पास जेखाएं था प्रॉपर बर्जान के इन रॉपर ये प्रॉनेंad वाज़े तो algae के अंदर हो जो pigments है वह chlorophyll pigment इनके अंदर मौझूद है जो बड़े pigments है yellow and orange karotenides भी इनके अंदर मौझूद होते हैं ये इनकी जो nature होती है ये protein in nature होते हैं in addition to these pigments algae algae phyla also contain other pigment lyzantophylls भी है और phycorethineine भी इनके अंदर मौझूद होते हैं तो हमने बकाइदा तोर पर pigments की ही बेस पर LG को जो है वह classify किया जो टेबल है उसके इंदर बकाइदा तोर पर अलग pigment की एक कॉलम मुझूद है pigment की बेस पर हम जो है इनको classify किया करते है life cycle life cycle के गरम बात करें तो alga show different type of life cycle all the alga accept rotophyta developed motile flagellated cells during some stage of their life cycle इन तमाम के अंदर किसी ने किसी stage पर इनके अंदर जो है वो flagella मुझूद होते है सिर्फ एक rotophyta red algae है जिसके अंदर ये चीज़े मुझूद नहीं होगा flagella इनके अंदर मुझूद नहीं होते है habitat की बात करें तो ये तकरिबन damp places पर mostly उगाते हैं से कि यहां पर लिखावा कि ocean में भी एंफ्रेश वाटर पॉर्ण्स लेक्स हैं स्ट्रीम्ज हैं होट स्प्रिंग्स पॉलर आइस यह पॉलर रिजन आ महां भी यह बन जाते हैं मॉइस्ट सॉइल है ट्रीज हैं रॉक्स हैं यह तमाम का तमयम जो है यह इनका habitat है एक टर्म इस्तमाल हुई है क्वाने साइट के साथ पेज नंबर 105 पर इंटर इंट्रीकेटली ब्रांच्ट कि ये इंट्रीकेटली ब्रांच्ट है इंट्रीकेटली ब्रांच्ट का मतलब यह होगा कि ये पेचीदा सा एक स्ट्रक्चर मौजूद होता है ये सीवीड की एक मिसाल है ये सीवीड क्या हमारे पास ये एक स्ट्र making ये सेवीट है बकाएड़ इसकर ये जो स्ट्र makes य मुझ्य ही कामारे नेक्स जो है हमारे पहले पहले याई मिस्थ मिसाल है ये वित्वार जिसका तालुक से इस नाम जो है इसका कामन नेम जो इसका है वो है यूगली नॉइट्स जैसे के आप देख रहे हैं पिक्चर में इसके उपर इनके पास दो फ्लेजला होते हैं एक छोटा होता है और एक बड़ा होता है बेस्ट ओन मॉलीकुलर डेटा यूगली नॉइट्स और थार्ट वी क्लोज लेटर टू जू फ्लेजलेट्स इन इनको पहले रखा गया था प्लांट किंग्डम में एल जी के साथ एक ग्रूप था प्लांट के अंदर एल जी उस इनके अंदर रखा गया था एड़ी एनिमल क यह मालीकुलर स्टेडी जब की तो इनके अंदर स्मिलेटी पाए गई जू फ्लेजलेट्स जो के प्रोटोजवान से जिसका तालोग है उसके साथ यह बढ़े क्लोज ली इनके रिलेशन्स मिले हैं तो हाववर सम फोटो संथेटिक लिनर्स लूज यार क्लोरोफिल वैं ग सालोग कैसे है सम टाइम जब यूगलेट्स को रोशन नहीं मिलती तो इनके जो है वो क्लोरोफिल इनके जो पिगमेंट्स हैं फोटो संथेजिस करने वाली वो खत्म हो जाते हैं और फिर यह फूड को अप्टेन करने के लिए यह इंजेस्टिव तरीका कार अपनाते हैं औ और गैनिक मेटर जो भी मौजूद होगा इनवार्मेंट के अंदर तो वो इंजेस्ट करेंगे तो यह नहीं कि यह हैटरोट्रॉफ हैं तो जू फ्लेजिलेट्स के साथ यह सवाल आए चुका है पहले कि क्या सिमिलरिटी है यह ग्रेनाइट्स की सबसे पहले जो सिमिलरिट के अンदर भी फ्लेजएल्स हेंस्ट है कि अफना जो है फोटोसंथेकि पिकम्ट पेंडर रॉट्र मोंट तो फिर हो यह घंडर बन जाते हैं हटरोट्रॉफ बनजाते हैं तो दोसरी निचर यह है कि इससमचाइम पार्यजिलेट्स भी हैटर्रॉफ्स है तीसरा पाइंट य तो इस तरीके से यह similarity इनके अंदर मौझूद है तो इंशालला next lecture में हम next topic के साथ मौझूद होंगे